Sirmour News presents News at 9. In association with Bhushan Jewelers, Solan.
Sirmour जिला के विकासखंड paonta sahib की ग्राम पंचायत गोरखूवाला में जनमंच कार्यक्रम आयोजित हुआ, जिसकी अध्यक्षता विधानसभा उपाध्यक्ष हंसराज ने की। जनमंच में गोरखूवाला के साथ लगती सभी आठ अन्य ग्राम पंचायतों के लोगों की समस्याओं को सुना गया। जनमंच कार्यक्रम के लिए 21 शिकायतें ऑनलाइन दर्ज हुई थी, जिनमें से अधिकतर शिकायतों का मौके पर ही निपटारा किया गया। वहीं मौके पर मिली शिकायतों के निपटारे के लिए अधिकारियों को समयबद्ध तरीके से निपटाने के लिए निर्देश दिए गए। विधानसभा उपाध्यक्ष हंसराज ने कहा कि जनमंच कार्यक्रम जयराम सरकार का एक बेहतरीन कार्यक्रम है, जिसके सकारात्मक परिणाम सामने आए हैं। उन्होंने कहा कि जयराम सरकार ने सत्ता में आते ही ये कार्यक्रम शुरू किया है और मुख्यमंत्री के निर्देशों पर विभिन्न जिलों में आयोजित होने वाले इस कार्यक्रमों में कैबिनेट मंत्री स्वयं जाकर लोगों की समस्याएं सुनते हैं।
ऐसा है, जनमंच माननीय मुख्यमंत्री जी का एक बेहतरीन प्रयास है। मैंने देखा है, जैसे आप लोग खुद भी देखते हैं कि एक विषय जिसकी कहीं सुनवाई नहीं होती थी उसकी सुनवाई ऑन the spot होती है। बीच में कुछ एक लूप पॉइंट्स रहे हैं जिसमें मैंने भाषण में भी कहा कि अगर एक विषय जो है वो दो तीन जनमंचों में चला जाता है, it means there is something black at the bottom, तो उसको हम सॉर्ट आउट कैसे कर सकते हैं। इसमें हमने डी साहब को कहा है, इनको डायरेक्शन दी है। हमारे सुखद बात यह है कि बीस एक ग्रीवेंसेस आज आई थी और उसके बाद जो आई हैं उनका भी हम समाधान करेंगे। विभागों को लिख दिए हमने और उसकी जानकारी लेकर के उनको दे दी जाएगी। लेकिन सुखद बात यह है कि आ, सारी चीजें जिनको हम, चाहे वो जल शक्ति विभाग से हैं, पीडब्ल्यूडी से हैं या रेवेन्यू से जुड़ी हुई हैं या और भी डिपार्टमेंट से हैं, उनको यहीं पर समाधान करने की हम कोशिश करते हैं और काफी हद तक हम कामयाब भी होते हैं। लेकिन जहां पर कामयाबी नहीं मिलती तो वहां हमारे आला अधिकारी डीसी साहब हैं और इनकी टीम है, वो सब लोग इसमें लगते हैं। तो जनमंच himachal pradesh का ऐसा इनिशिएटिव है जो मैं अब बार बार कहता हूं। सरकारें देखो छुपती थी, जब जीत जाते थे लोग तो छुप जाते थे वो कि भाई शिमला आएगा बंदा तो समाधान होगा। लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी को इस बात का साधुवाद देना चाहूंगा, बधाई देना चाहूंगा कि पहले चीफ मिनिस्टर हैं जिन्होंने हमको झोंके में डाल दिया कि भाई जाओ और जनता ने जिताया है तो जनता के बीच में जाकर के जनता के जो ग्रीवेंसेस और डिमांड्स हैं उनको सॉर्ट आउट करो। तो इसमें काफी हद तक हम कामयाब भी हुए हैं। पीछे कोरोना काल से जब निकले हैं तो उसमें थोड़ा व्यवधान रहा है, लेकिन फिर भी हम अच्छा कर रहे हैं और।
राजधानी शिमला में रविवार को शून्य से पाँच साल तक के बच्चों को पोलियो की खुराक पिलाई गई। पोलियो की खुराक पिलाने के लिए शिमला शहर में 38 बूथ बनाए गए थे, जहां पाँच साल से कम उम्र के बच्चों को पोलियो की दवाई पिलाई गई। शहर में इन बच्चों की संख्या 4324 के करीब है। स्वास्थ्य विभाग ने शहर में 38 बूथ स्थापित किए हैं। इसके अलावा उपनगरों में चयनित जगहों पर तीन मोबाइल टीमें भी तैनात की गई है और शाम चार बजे तक बूथ पर दवाई पिलाई गई। शिमला के विकास नगर और देवनगर में सुबह ही लोग बच्चों को प्लस पोलियो की दवाई पिलाने लोग पहुंचे।
शर्मा है और मैं female health worker sub centre Baichuri में पोस्टेड हूँ। आज मेरी ड्यूटी जो है गवर्नमेंट हाई स्कूल देवनगर में लगाई गई है। जैसा कि आप जानते हैं आज फोर्टीन फेब है और पल्स पोलियो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है। ये ड्यूटी हमारी जो है तीन दिन तक चलती है। फर्स्ट डे बूथ ड्यूटी होती है और दो दिन हम हाउस टू हाउस सारे बच्चों को कवर करते हैं और देखते हैं कहीं कोई बच्चा छूट ना गया हो। वैसे तो भारत जो है पोलियो मुक्त है, पर फिर भी कहीं कोई बच्चा हमसे छूट ना जाए या कहीं आ, किसी बच्चे को जो है वो पोलियो ना हो जाए, इसलिए जो है हम आ, इस प्रोग्राम में घर घर जाकर आ, ये सर्च करते हैं कि कोई भी बच्चा हमारा नहीं छूटना चाहिए।
प्लस पोलियो अभियान के तहत sirmour जिला में करीब साठ हजार बच्चों को पोलियो की दवा पिलाई जा रही है। जिला में आज विधानसभा उपाध्यक्ष हंसराज अभियान का शुभारंभ किया। मुख्य चिकित्सा अधिकारी sirmour डॉक्टर के के पराशर ने बताया कि साठ हजार बच्चों को दवा पिलाने के लिए जिला में 538 टीमों का गठन किया गया है, जो दो दिनों तक जिला में बच्चों को पोलियो की दवा पिलाएगी। उन्होंने कहा कि पहले दिन पोलियो बूथ पर दवा पिलाई जा रही है, जबकि अगले दिन घर घर जाकर ऐसे बच्चों को पोलियो दवा पिलाई जाएगी जिनको पोलियो बूथ पर दवा नहीं पिलाई गई हो।
इसमें लगभग हमारे पास साठ हजार जो बच्चे हैं उनको दवाई पिलाई, साठ हजार छः सौ कुछ बच्चे हैं उनको दवाई पिलाई जाएगी। और इसमें पाँच सौ अड़तीस हमें पूरे डिस्ट्रिक्ट sirmour में पाँच सौ अड़तीस टीमों का हमने गठन किया गया है। इसमें हमारी कुछ मोबाइल टीम भी हैं, कुछ ट्रांजिट टीम है जो बैरियर पे भी रहेंगी। तो ये इस तरह से हमें ये पहले दिन आज बूथ एक्टिविटी है, उसके बाद सेकंड पंद्रह और सोलह को हाउस टू हाउस एक्टिविटी रहेगी। इसमें पाँच साल से सभी छोटे बच्चों को दवाई पिलाई जाएगी।
दिल्ली में हुए रिंकू हत्याकांड पर जिला मुख्यालय nahan में हिंदू जागरण मंच ने शनिवार देर शाम कैंडल मार्च निकाल दिवंगत रिंकू को श्रद्धांजलि अर्पित की। साथ ही दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की। दरअसल हिंदू जागरण मंच से जुड़े कार्यकर्ताओं सहित nahan शहर के दर्जनों लोग स्थानीय रानी झांसी पार्क में एकत्रित हुए। सर्वप्रथम दिवंगत रिंकू शर्मा के चित्र पर दीपक जलाकर पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि दी गई। इस दौरान कार्यकर्ताओं ने दिवंगत आत्मा की शांति के लिए दो मिनट का मौन भी रखा। तत्पश्चात दर्जनों की संख्या में एकत्रित हुए लोगों ने रानी झांसी पार्क से लेकर दिल्ली गेट तक कैंडल मार्च निकाला। साथ ही सरकार से दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्यवाही करने की मांग की।
वो बड़ा ही दुख का विषय है कि एक और जहाँ पूरा देश ही नहीं अपितु पूरा विश्व राममय हो गया है और जो शहीद रिंकू शर्मा हैं वो भी इस निधि समर्पण अभियान की टोली के एक सदस्य थे। इस जो नृशंस हत्या हुई उसके पीछे थी कि जो शहीद रिंकू शर्मा थे वो राम भक्त थे, सनातन योद्धा थे और इसी से कहीं ना कहीं उद्वेलित होकर के जो जिहादी तत्वों ने जो है एक अकेले रिंकू शर्मा को दर्जनों जिहादी मानसिकता वाले लोगों ने सरेआम उनकी हत्या कर दी। तो पूरा जिला sirmour, हमारी हिंदू जागरण मंच की टीम और राम मंदिर निधि समर्पण अभियान की जो पूरी टीम है, इस रोष रैली के माध्यम से अपना रोष प्रकट करती है और शासन और प्रशासन से ये आग्रह करती है कि जो बार-बार राम भक्त सनातनी योद्धाओं के बलिदान लिए जा रहे हैं, ये क्रम रुकना चाहिए और जो भी दोषी हैं उनको इतनी कठोर से कठोर सजा मिले कि दोबारा दोबारा इस तरह की घटनाएँ ना दोहराई जाए।
paonta sahib में नेशनल हाईवे पर चल रहे खुदाई के कार्य के चलते वाहन चालकों को परेशानी झेलनी पड़ रही है। विभाग ने एनएच के किनारों पर खुदाई की है, लेकिन वहाँ सावधानी के लिए किसी भी तरह के निशान या रिफ्लेक्टर नहीं लगाए गए हैं, जिसके कारण कई बार वाहन दुर्घटनाग्रस्त हो गए हैं। रविवार देर शाम को भी अचानक एक गाड़ी दुर्घटनाग्रस्त हो गई। गाड़ी को भारी नुकसान पहुँचा है। विभाग को ये लापरवाही दोपहिया वाहन चालकों की जान पर भी भारी पड़ सकती है।
paonta sahib के बाता नदी में 14 वर्षीय एक किशोर की डूबने से मौत हो गई। बताया जा रहा है कि नदी में अचानक जलस्तर बढ़ गया और वो उसमें बह गया। मृतक की पहचान 14 वर्षीय शाकिर अली पुत्र रहमान निवासी कुंडियों के रूप में हुई है, जो अपने दोस्तों के साथ बाता नदी को पार कर रहा था। तभी नदी का जलस्तर बढ़ गया और वो नदी में बह गया। हालाँकि कुछ देर बाद उसके शव को नदी से निकाल लिया गया। जिला sirmour के paonta sahib में आयोजित जनमंच पर पौंटा shillai नेशनल हाईवे की दुर्दशा का मामला गूंज उठा, जिसके बाद विधानसभा उपाध्यक्ष ने अधिकारियों को इस मामले को गंभीरता के साथ देखने के आदेश दिए। समाज सेवी नाथूराम ने इस विषय को विधानसभा उपाध्यक्ष हंसराज के समक्ष रखा। साथ ही बांगरण पल दौड़ाए जा रहे ओवरलोड वाहनों का मामला भी उजागर किया। हालाँकि जनमंच पर समाधान का आश्वासन जरूर मिला है, लेकिन देखना ये होगा कि क्या अधिकारी आदेशों का पालन करेंगे या फिर हमेशा की तरह जनता को झूठे आश्वासन का शिकार होना पड़ेगा।
कोई भी सुनवाई और उसके ऊपर जो तो ये आप बात कर रहे हैं वो तो आप नए एनएच की बात कर रहे हैं। नए एनएच का काम लगना है, चार टेंडर उसके हुए हैं छब्बीस छब्बीस किलोमीटर के, लेकिन तब तक क्या उस सड़क को उसी दशा में छोड़ दिया जाए? उसका कम से कम पैच वर्क तो किया जाए।
आप ऐसा करो ना, नहीं ये ठीक
दुर्घटनाएँ भी हो रही ठीक कह रहे हैं
जी, थैंक यू वेरी मच. इसमें अब हम एसपी सारे दृश्य से तो सोचें कि जो एक बार चला गया वो थोड़ी ना वापस आएगा, फिर कल वो रोड ठीक हुई ना हुई किसने देखा है ना जी।
क्या फ़ायदा?
इसीलिए इसको सीरियस ले। मैं माननीय मंत्री जी से भी चर्चा करूँगा, मुख्यमंत्री जी को भी ये रिपोर्ट जाएगी।
बीती यादों से नाता सहेजना सीखा, हाथ थाम कर जिनके चलना सीखा, गिरने लगती जब तो उनसे संभलना सीखा, उनकी डांट से खुद को तराशना सीखा। घर से दूर होकर भी दिल को हमेशा यह एहसास रहता है, उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है। भूषण ज्वेलर्स, अनमोल रिश्तों के लिए।